गुड मार्निंग डियर इस्टुडेंट्स गायत्री कोलेज सांचूर की आललाइन क्लासिस में आपका स्वागत है। आज हम यह सी पार्थार्ड और्गेनिक केमिस्ट्री में नेक्स्ट जो टॉपिक है इलेक्ट्रोफिलिक सर्स्टिट्यूशन रियक्षन ओफ थायोल या थायोफिन ने उसके इलेक्ट्रों सनई परतिस ताफन अभी किरिया हैं। उसके बारे में बिस्कस करेंगे। इससे पहले लेक्ट्रों में अपने थायोल या थायोफिन के प्रिप्रेशन की बात की थी। इसके जो बनाने की वीजिया हैं। किस परकार से थायोफिन का संस्लिशन किया जाता हैं। जिसमें पालनोर सिंतेसिस से, नॉर्मल ब्यूटेंज से, एसीटिलेंज से, फ्यूरेग एसीड से, वन्त्री प्योटाडाईंज से, इस पर डिस्कस किया था। आज एक इलेक्ट्रोफिलिक सस्टिटूशन रियक्शन के अंदर, जिस परकार से हमने, पायरोल, फ्यूरेग के अंदर, इलेक्ट्रोफिलिक सस्टिटूशन रियक्शन के बारे में पढ़ा था। एक उसे परकार, थायोल या थायोफिन, मैं अभी इलेक्ट्रोफिलिक सस्टिटूशन रियक्शन, एजिने संपन होती है। क्योंकि, वालेक के अंदर, कार्बन पर्मानों पर, हाई एलेक्ट्रोण डेंसिटी, जो पाई एलेक्ट्रोण होते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन सब्साथ है। थायोफिलिक सबसे ज्यादा एरोमेटिक है, लेकिन ठोड़े इसकी जो रियक्टिव एक्टिव होती है, पायरोण और फ्यूर्यन से कम होती है। सबसे अधिक रियक्टिव पारोल होता है उससे कम फ्यूरैन होता है और उससे कम थायोफी नमबर का अधर एक्जाम में स्वाल पूछा जाए पार्ट के अंदर फायट मेंबर तो एल्ट्रोसाइटलिक कंपाउंड है उसमें सबसे ज्यादा उससे कम फ्यूरैन और सबसे कम थायोफी अब यहां पर जो इल्यक्ट्रोसाइटलिक सबस्टिव पारोल और फ्यूरैन में पड़ा ठीक उससे परकार इसमें कि आने वाला इल्यक्ट्रोसाइट से टू या सी फाइब पोजिशन पर अटेक करता है क्योंकि आप देख रहें कि जब सी टू पोजिशन पर इल्यक्ट्रोसाइट अटेक करेगा तो इस कंडिशन में तीन रेजनेटिंग इस्ट्रक्चर प्राप्त होती है आने वाला इल्यक्ट्रोसाइट शी टू कर रहा है कि पहला रेजनेटिंग इस्ट्रक्चर प्रप्रत होती है क्यूंकि अधू एलेक्ट्रोफाइल सीठी पोजीशन पर अटेक करता है तो इस अग्डेशन में आप देखें कि यह दो ही रेजनेंटिंग इस्टेक्चर प्राप्ट होती है तो यहां पर यह जब लेक्ट्रोफाइल सीठी कार्बन पर अटेक करता है तो यह कंदिशन मोर स्टेबल रैजडेनेंस रैडिन बनेगा और जब सीठी पोजीशन पर प्राइगा तो लैस्टेबल बनेगा इसलिए आने वाला इलेक्ट्रोफाइल C2 या C5 पोजिशन पर अटेक करकी इलेक्ट्रोफिक्स सब्स्टिटूटेड प्रोडेक्ट देता है जब तक C2 और C5 पोजिशन ब्लॉक नहीं है या इस पर कोई अधर ग्रॉप्स जुड़े हुए नहीं पुस्ट कांडिशन के अंदर इलेक्ट्रोफाइल C2 या C5 पोजिशन पर ही होता है अब हम देखें कि नेक्स्ट कौन कांसे इलेक्ट्रोफिक्स सब्स्टिटूशन येक्शन से जो थायों के द्वारा रिपाजिन की जाए कि जिसमें नाइट्रिशन है सर्फूनेशन है एरोजिनेशन है देखिए नाइट्रिक्रन के अंदर जब थायों फिन का नाइटिक्रन असे ये नाइटरिक्स economy uh अओ है ये नाइटिuelle नाइट्रेट के साथ एसिदिग एन हाइड़ाइड यह उपस्तुति में करवाते हैं तो तू नाइट्रो थायोर बनता है क्या थायोफीन बनता है थायोफीन एसिदिग नाइट्रेट के साथ अभी क्रिया करेगा एसिदिग एन हाइड़ाइड दास्तिग इसेंडिकेट आप परजब स्पूप क्याइड करेंगे तो यहां से जो एक्स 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 प्लस होगा एलेक्ट्रोफाइल कि एक्स त्रीशी के साथ में जुल करके एसिटिक एसिद मॉलिक्ल पे रुप में रिभू हो जाएग्स और आने वाले जो एक्स प्लस है वो सीटू कारवन के साथ में जुल करके टू नाइट्रो थायोलिया थायोफीन बनाता है नेक्स देखिए दूसरे सल्फो नेशन सल्फो निकरम जट थायोल या थायोफीन का सल्फिरिक अमलक H2SO4 के साथ SO3 और पिरिदिन केटलेस्ट की पाजेंस में जब एक्सस करवाई जाती है आने वाला इलेक्ट्रो फाइल सीटू कार्बन के साथ जुनकर की थायोफीन तू सल्फो निक अमलक बनता है सल्फो निशन के अनल सल्फिरिक अमलक के साथ में थायोफीन की विक्रिया करवाते हैं एक्सक्रिया पेरियन केटलेस्ट की पज्ञेस में आने वाला जो इलेक्ट्रो फाइल है वो सीटू कार्बन के साथ जुनकर की थायोफीन टू सल्फो निक ऐसे देता है नेक्स्ट देखिए अगले एलोजीनेशन एलोजनिक का नभी क्रिया जिसमें लोजीनेशन है ब्रोवीनेशन है और आयोडीनेशन है नेक्स्ट देखिए एलोजीनेशन के अंदर सबसे पहले हैं क्लोरीनेशन क्लोरीनी करना जब थायोफीन की विक्रिया क्लोरीन के साथ माइनस थर्टी डिगी सेंटिगेट टाप पर करवाते हैं तो बिन बिन एलेक्ट्रोगिक सब्सक्रिफिटेट प्राप्त होते हैं जिसमें वन क्लोरो थायोफीन प्लास वन थायोफीन प्लास वन थायोफीन प्लास वन टोब 2- Chlorothiophan 2- 5- Dichlorothiophan 1- 2, 3, 4, 5 कॉमा फाइब टेट्रा क्लोरो थायोफिन याई क्लोरिनेशन के अंदर जो थायोफिन होता है माइरस 30 डिगी संटिकेट ताप पर बेन बेन सब्स्टिटिटिटिट प्रोडेक्ट जिसमें क्लोरो थायोफिन प्लास तुफायव डैकलोरो थायोफिन प्लास त्रू, थ्री, फोर, फ्रैजे़, फ्यक्लोरो थायोफिन टेन विविन जो क्लोरो स्टिटिटेड है उनका मिस्टरण प्राफ्ट हुथा है नाइक्स ब्रोमीनेशन के अंदर जब थायोफिन की विक्रिया ब्रोमीन के साथ कारवन टेट्राक्लोइड से स्यल कुर या फिर एसिटिक एसिट और इथर सॉलिसन के अंदर कराते हैं तो फ्रू ब्रोमो थायोफिन बनता है अगर थायोफिन का गोमीनेशन बेश की परजेंस में करवाता है परवर्ष आपके उपस्तोती में जब ग्रोमीनेशन करवाया जाता है तो यहां प्रू ब्रू प्लस C2 और C5 दोनों कार्बन के साथ जूर करके तो फ्रू ब्रोमो थायोफिन बनता है आने वाला ब्रू प्लस इसके अनुएक्स की परजेंस में C2 पर और C5 कार्बू पर अठेक करें और तीसरा यह भी थायोफिन का गोमीनेशन एन ब्रोमो सक्सिनमाइड की उपस्तती में करवाते हैं एन ब्रोमो सक्सिनमाइड तो यहां से ब्रू प्लस आने वाला जो इलेक्ट्रो फाइल है वो C2 कार्बू के साथ में जुबकर की टू ब्रोमो थायोफिन बनाता है प्लस सक्सिनमाइड अलग हो जाए आयोडी नेशन के अंदर जब थायोफिन का मार्गिरिक ऑक्साइड की उपस्तती में आयोडी के साथ दिक्रिया करवाते हैं तो आने वाला आयोडी नेशन के अंदर फ्लूरी नेशन ग्लूमिनेशन और आयोडी नेशन से बिन-बिन इलेक्ट्रोफिक सर्स्टिटीटेड प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट होते हैं अब नेक्स्ट अगले विक्रिया है फ्रेडल क्राप रेक्शन नेक्स्ट देखे फ्रेडल क्राप रेक्शन से अंदर अल्गाइलेशन और असाइलेशन अल्गाइलेशन में जब थायोफिन की विक्रिया नौर्बर एस यह उत्रेक्ट की उपस्तति में करवाते हैं तो उसका पॉलिम्रेजेशन बहुलिक कर जाता है इसलिए थायोफिन प्रोपीन के साथ में प्री या फिर एक्स्ट्री पीयोफोर वारान ट्राइफ्लोर है या फोस्पॉलिक उपस्तति में एल्गाइलेशन की द्वारा आने माला इलेक्ट्रोफाइल स्थी चुछिण करके गुण तो इसे प्रोपाइल थायोफिन बनाते है इस से पहले बनडिट्री कार्बोकेटाईं के अंदर चेनच भशाएगा प्रें इन तमिडियीयर इलेक्ट्री में द्प्रूफाइल प्रोपाइल थायोफीन देता है एसाइलेशन में जब थायोफीन की दिख लिया एसेटिक एनाइड़ाइड के साफ एस्ट्री पीओ पर प्रेक्ट्टू पस्तत्ति में करवाते हैं तो आने वाले एलेक्ट्रोफाइल CO、 CS3 plus C2 Carbon के साफ जूर करके तो एसेटरि थायोफीन बनाता है ये एसेटरि के साफ जूर करके तो एसेटरि थायोफीन देता है और यह दिए थायोधीन की ब्रिकरिया एसिटिल क्लोड के साल इस्टनल्यक्लोराइट ऐसेंशन सीन फोर की ऊपसलती में करवाते हैं तो यहां पर भी आने वाला एलेक्ट्रोफाइल सीयोप्लास सीटू कारवन के साथ में जुन करकी दोएसिटिल थायोफीन बनाता है कि नेक्स्ट थे तो बेक्रिया नोरुमिधाइलेशन नोरुमेथिलिक ग्रंट जिसमें थायोफीन की विक्रिया फार्मेडियाइड और एस्टियर गैस के उपस्ति में करवाते हैं तो बढ़ने वाला जो इलेक्रोफाइस सीटू क्लास थायोफीन की सीटू कारवन के साथ मिजू करकी तू ख्लोरो मैथेली थायोफीन बनाता है यहां पर भी इलेक्रोफिलिक सब्स्टिशन हो रहा है और मेडियाइड प्लस एस्टियर पहले भी किरिया करकी सीटू सीटू करेंगी यह एलेक्रोफाइस सीटू कार्वन के साथ मिजू करकी तू ख्लोरो मिधायल थायोफीन बनाता है विल्स में फोर्माइलिशन में जब थायोफीन की विक्रिया एन एन डाइल मैथिल फोर्माइल से फॉस्पर्स ऑक्सेक्लराइक्ट्यू पस्तति में विक्रिया हुई तो यहां पर आने वाला एलेक्रोफाइल सीटू कार्बन के साथ जुटकर की तू फोर्माइल थायोफीन बनाता है इस परकास से फ्रेडर क्राफ्ट रेक्शन ख्लोरो मिधायलेशन और विल्स में फोर्माइलेशन जसके अंदर आने वाला एलेक्रोफाइल के साल जुटकर की विल्टमेंड स्टीटिटीटें प्रोडेक्ट नेते यह द करेंगा हुई अब हम नेक्ष्ट जो इसकी अगले और करिक्रोफाइलेशन रेक्षांऽ मेनिच रेक्षण यह यह दाइजानिम सॉल्ट Whats. кGroup अर्रेडम करेंगे, ओके, थेंक यू